rescue operation में जुटी NDRF team ने बताया कि टीम को tunnel में देखकर मजदूरों का रिएक्शन कैसा था। दरअसल Uttarkashi की सिलक्यारा सुरंग में इकतालीस श्रमिकों को बचाने वालों में शामिल NDRF कर्मी Manmohan Singh Rawat का कहना था कि मैं जैसे ही tunnel के अंदर पहुंचा तो सभी श्रमिक बहुत खुश थे कि NDRF team हम तक पहुंच गई। ये हमारे लिए काफी चुनौतीपूर्ण था। उनका मानसिक संतुलन बनाने के लिए हम उन्हें आश्वस्त करते रहे कि उन्हें जल्द से जल्द बचा लिया जाएगा। कहते हैं ना कि हार हो जाती है जब मान लिया जाता है और जीत हो जाती है जब ठान लिया जाता है। हिम्मत और हौसले की यही कहानी rescue operation की टीम ने बयां की। तो सुनिए कि टीम का क्या कहना था।
वो बहुत ज़्यादा खुश थे, कुशल मंगल थे कि NDRF की टीम पहुंच चुकी है। उन्होंने एक प्लानिंग मूव बना रखा था, उस हिसाब से वो बाहर निकाल रहे थे।
तो उनको एक बहुत कॉन्फिडेंस था कि हम निकल जाएंगे। शायद इस वजह से उन्होंने पैनिक हुए, ना वो किसी तरह के कोई बीमार थे, बहुत खुश थे।
जब जैसे मैं tunnel के अंदर पहुंचा तो जो वहाँ श्रमिक थे, जो हमारे भाई लोग थे, सबसे पहले पूरे देश के लिए जो तेरह दिन से जो रेस्क्यू चल रहा था, सत्रह दिन से जो रेस्क्यू चल रहा था, बहुत ही आल ऊंचे दर्जे का था।
सत्रह दिन से।
जैसे मैं tunnel के अंदर पहुंचा, उनका रिएक्शन इतना था कि जैसे मैं अंदर tunnel के अंदर प्रवेश हुआ तो सबसे पहले मैंने उनको पूछा कि आप लोग कैसे हैं, पैनिक ना हो, हम NDRF की टीम पहुंच चुकी है आपकी सहायता के लिए। तो वो बहुत ज़्यादा खुश थे, कुशल मंगल थे कि NDRF की टीम पहुंच चुकी है, हमें पूरी उम्मीद है कि हमें एक एक करके बाहर निकालेंगे। सबसे पहले उन्होंने एक प्लानिंग मूव बना रखा था, उस हिसाब से वो बाहर निकाल रहे थे। हमारे लिए काफ़ी चुनौतीपूर्ण था क्योंकि उसमें जो ऊपर वाला जो पाइप डाला था उसके ज़रिए उनके लिए भोजन भेजा जा रहा था, वो काफ़ी डिफ़िकल्ट था।
लेकिन बातचीत भी आप लोग करते थे, वो उनका मानसिक संतुलन बना रहे, कैसे कैसे गाइड करते थे?
उनको जो अपना उनका मानसिक संतुलन बनाने के लिए यहाँ से बोलते रहते थे कि हम आपके समीप पहुँचने वाले हैं, आप घबराए नहीं, पैनिक ना हो, आप धैर्य करें और धैर्य के साथ रहें।
चैलेंजिंग तो पूरे देश के लिए था सर ये, और जो हमारा प्री प्लान था पहले से टीम को निर्धारित कर दिया गया था। बारह लोगों की टीम थी, उसमें चार हमारे जो रेस्क्यूअर थे फ्रंट में थे, जिन्होंने आगे tunnel में मार्च करना था। चार लोग हम बैकअप में थे, जो स्ट्रेचर या फिर जो किसको पुल करना था उसके लिए हम लोग चार लोग ऑलरेडी वहाँ पे बाहर खड़े थे। उनके साथ कॉम्बिनेशन था वो कंटिन्यू था। आला अधिकारी पर डे मतलब उनसे बात करते थे, वीआईपीज आते थे, मुख्यमंत्री महोदय आए, उन्होंने बातचीत करी, तो उनको एक बहुत कॉन्फिडेंस था कि हम निकल जाएंगे। शायद इस वजह से उन्होंने पैनिक हुए, ना वो किसी तरह के कोई बीमार थे, बहुत खुश थे। जब फर्स्ट टाइम हमने जो निकाला था बहुत ही मतलब अच्छे एग्रेसिव, फिजिकली मेंटली बहुत खुश थे।